Hello, greetings to all of you, welcome to Unacademy. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोपहर के 12 बज चुके हैं, हम लोग एक बार फिर से लाइव आ चुके हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और धमाकेदार लाइव सेशन के साथ। भाई साहब, जितने लोग चैनल पे नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो को सब लोग लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और भी लोग हमारे साथ जुड़ सकें। जय हिंद ऑफिसर्स, आ जाइए। सो हाउस the जोश ऑफिसर, फटाफट आ जाओ भाई सारे लोग, सेशन शुरू किया जाए। बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है। हाय आदर्श, आलिशान, निखिल, शैलेंद्र, सत्यम, भूमिका, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमारा जो सेशन चल रहा है GS Post Mortem Series, भाई साहब यहां पर पूरा पोस्टमार्टम किया जा रहा है क्योंकि बेटा एग्जाम नहीं निकल रहा है तो क्यों नहीं निकल रहा है, क्या कारण है कि हो सकता है कि हम कुछ गलत पढ़ रहे हो। इसीलिए क्या है कि मैंने ये सीरीज आपके लिए शुरू करी है, GS Post Mortem Series. और आपको यह भी मालूम है कि मैंने यहां पर शुरुआत जो है वो 2017 से की है, क्योंकि 2017 ही वो साल था जब कहा जाता है कि सीडीएस का पूरा पैटर्न चेंज हो गया। सच बताऊं तो 2016 तक के पेपर्स को आप मत भी दीजिएगा, कोई परेशानी नहीं है। 2010 से लेकर 2016 तक के पेपर को सॉल्व करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि उस समय कंपैरेटिवली पेपर इजी आते थे। और वो एक किताब आती थी ना बड़ी मशहूर, अरिहंत की the path finder, उसको पढ़कर भी आप एग्जाम निकाल सकते थे। लेकिन अब मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि कृपया करके वो पाथ फाइंडर जो है ना आप किसी को दान कर दीजिए, क्योंकि किताब है भाई, फेंकना तो नहीं चाहिए, तो आप किसी को दान कर दीजिए जिसका आप चाहते हैं सिलेक्शन ना हो, उसको दान कर दीजिए। पाथ फाइंडर से बिल्कुल सिलेक्शन नहीं होगा। इसीलिए 2017 से हमने शुरू किया है और आपको मालूम है चार दिन मंडे, एक सेकंड बच्चों, चार दिन मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, ये चार दिन हम लोग क्या करेंगे आपको मालूम है, 30-30 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्योंकि पेपर में टोटल जो है 120 क्वेश्चन आते हैं। और फ्राइडे को जो है क्या होगा, फ्राइडे को भाई साहब पोस्टमार्टम रिपोर्ट पेश की जाएगी आपके सामने में कि भाई एक्चुअल में कौन से टॉपिक्स हमें एग्जाम के लिए पढ़ने हैं और कौन से नहीं पढ़ने हैं। बेटा यही एक असली कहानी है। एग्जाम में सिलेक्शन ये इसलिए नहीं होता है कि आपने क्या पढ़ा, एग्जाम में सिलेक्शन की एक और बहुत बड़ी काबिलियत है कि क्या आपने नहीं पढ़ा। मतलब आपको यह मालूम था कि हमें एग्जाम में क्या नहीं पढ़ना है, तो एलिमिनेशन is very important, याद रखिएगा। तो भाई आज हमारा डे नंबर टू है, आज हम क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से क्वेश्चन नंबर सिक्सटी डिस्कस करेंगे। और इससे फायदा यह है कि इससे एक तो आपको पूरा अंदाजा लग जाएगा कि पेपर कैसा आता है, कौन-कौन से टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं, और दूसरी चीज ये है कि आपको अपने पैसे जो हैं प्रीवियस ईयर की किताबों पे खर्चा करने की जरूरत नहीं है, किसी वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं है, कोई टेस्ट सीरीज लेने की जरूरत नहीं है, सब कुछ यहीं पर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिएगा, there are no secret to success, it is the result of preparation, hard work and learning from failure. भाई साहब क्या बात है, सच्चाई है बेटा, याद रखिएगा, there is no secrets to success. तो सक्सेस का कोई सीक्रेट नहीं होता है, वो रिजल्ट होता है बेटा प्रिपरेशन, हार्डवर्क और लर्निंग फ्रॉम फेलियर्स का। तो लोग कहते हैं ना कि सर सीक्रेट क्या है सक्सेस का, तो सक्सेस का कोई सीक्रेट नहीं है, सबके सामने है। याद रखिएगा, जब आपको सक्सेस मिलेगी ना तो दुनिया कहेगी हाँ भैया ये देखा था हमने, ये पढ़ता था, हमने देखा था, ये तैयारी करता था, सुबह उठता था। तो सीक्रेट नहीं है, दुनिया के सामने है, याद रखिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम quasif ansari है, मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस दस साल से ज्यादा हो चुका है। मैं one of the top educators हूं अनअकैडमी प्लस पर, दो लाख से ज्यादा बच्चे पढ़ाए, खुद भी बहुत सारे एग्जाम्स निकाले हैं। मुझे ट्रूप्स ऑफ जीनियसेस का अवार्ड मिल चुका है, आप मुझे अनअकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं। So let's crack CDS AFCAT CAPF in India's largest learning platform Unacademy. यहां पर आपको डेली लाइव क्लासेस मिलती है, structured session plan, unlimited practice, unlimited access, India के टॉप एजुकेटर्स। इसके लिए आपको क्या करना है, अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना है। मैंडेटरी ऐप है सभी लोगों के लिए जो भारत में एग्जाम की तैयारी करते हैं। वैसे बता दूं कि अनअकैडमी में बहुत सारी कैटेगरीज हैं, आने वाले समय में हमारी कैटेगरीज और बढ़ेंगी। आप देखते हैं कि हमारी सारी क्लासेस लाइव होती है, अनअकैडमी पे कोई भी क्लास रिकॉर्डेड नहीं होती है। आप एक सब्सक्रिप्शन लेंगे और तीन हजार से ज्यादा कोर्सेज, जी हाँ, सिंगल सब्सक्रिप्शन में तीन हजार से ज्यादा कोर्सेज आपको मिलते हैं। आप कहेंगे सर सबसे पहले तो फ्री क्लासेस चाहिए, बिल्कुल आप मेरा कोड इस्तेमाल करें क्यू ए लाइव और फ्री क्लासेस को अटेंड करें। इसके बाद आप देख सकते हैं मेरी स्पेशल क्लासेस, आप क्विज दे सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल, इससे जरूर जुड़ जाइए, अपडेट्स, नोटिफिकेशन, पीडीएफ, क्योंकि फ्राइडे को जो बेटा पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगी ना वो यहीं पे ही आएगी। ये हमारा बैच है जो कल से शुरू हो रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच है। इसमें जीएस मैं पढ़ा रहा हूं, इंग्लिश डॉक्टर मिस सिसोदिया और मैथ्स सुजीत सर पढ़ाने वाले हैं। आप हमारा सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं एक, तीन, छह, बारह, चौबीस महीने का। बेस्ट सब्सक्रिप्शन बारह और चौबीस महीने के कारण यह है कि इसमें आप दो बार सीडीएस, दो बार एफकेट, दो बार आईनेट, एक बार टेरिटोरियल आर्मी, एक बार सीएपीएफ की तैयारी कर सकते हैं और ये किफायती भी होते हैं। कोड याद रखिएगा मेरा क्यू ए लाइव, ये कोड याद रखिएगा, दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा आपको। ठीक है, चलो भाई शुरू किया जाए पोस्टमार्टम।
सकते हैं और आप छोड़ दिया तो उसमें से आ गया प्लीज। चलो भाई शुरू करें भाई सेशन को, लाइक और शेयर ठोक दो सारे लोग एक बार बहुत बढ़िया तरीके से लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि सेशन को शुरू किया जा सके। भाई साहब कल ही मैंने कहा था कि कोई भी सीरीज चलेगी या नहीं चलेगी ये सब कुछ निर्भर आपके ऊपर करता है। अगर आप चाहें तो इस सीरीज को आगे बढ़वाइए, आप लगातार इस सेशन को शेयर करिए, लाइक करिए। ठीक है, हाँ जी, चलिए भाई शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। उससे पहले याद रखिएगा, अब भाई साहब तुम्हें जो है ना टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करनी है। टेलीग्राम पर बच्चों ने कहा था टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कल शाम से शुरू हो रही है साढ़े छह बजे। हर एक टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कराएंगे, मतलब इस बार पूरी तबाही मचा देंगे। टॉपिक वाइज प्रैक्टिस भी करा रहा हूं आपको, कंसेप्ट भी पढ़ा रहा हूं, पेड बैच भी पढ़ा रहा हूं आपको, जो है करंट अफेयर्स भी पढ़ा रहा हूं, सब कुछ। तो बेटा ये कल से शुरू हो रहा है साढ़े छह बजे और हर फ्राइडे फ्राइडे को साढ़े तीन बजे आ जाना। मंथली करंट अफेयर शुरू कर रहे हैं नवंबर 2020 से भाई साहब, ठीक है। चलिए ठीक है, पहला क्वेश्चन ये देखिएगा, न्यू पहला क्वेश्चन है कंटेक्स्ट फिजिक्स का है, ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है, और ये क्लास आठवीं क्लास का जो बच्चा है ना वो भी इस सवाल का जवाब दे देगा। The optical phenomena that is primarily responsible for the observation of rainbow और ऑन रेनी डे। भाई साहब ये क्लास एट का बच्चा ही बता देगा ये क्वेश्चन, जल्दी बताइएगा। तो भैया आपने देखा होगा ये तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, आप लोग बिल्कुल आसानी से कर लेंगे, जल्दी बताइएगा। सो जो ऑप्टिकल फिनोमिना होती है responsible for the observation of rainbow on a rainy day. भैया रेनबो हमें कैसे दिखता है? आपने देखा होगा रेनबो क्या कहलाता है बेटा, विबग्योर कहलाता है ना, विबग्योर। हाँ जी, आपने देखा होगा विबग्योर, हाँ जी विबग्योर कहते हैं ना, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. हाँ जी, विजिबल लाइट होती है और उसमें ये दिखाई देता है। हर इंसान क्लास आठवीं क्लास का बच्चा इस क्वेश्चन को बता देगा। That is due to the which phenomena, तो कौन से फिनोमिना की वजह से होता है? बिल्कुल सही है, that is due to the effect of dispersion. So dispersion is the right answer, right answer यहां पर सी हो जाएगा। सो डिस्पर्जन जो है बेटा वो राइट आंसर है, बिल्कुल सही है, याद रखिएगा राइट आंसर बेटा सी हो जाएगा। डिस्पर्जन का फिनोमिना होता है। बहुत अच्छे भाई साहब, ये आपके सीडीएस में ही आया हुआ क्वेश्चन है, मैंने कुछ नहीं किया है, आपके सामने है। चलिए अगला क्वेश्चन, अब ये देखो बेटा वाइल्ड लाइफ से क्वेश्चन है, ज्योग्राफी से। अब समझो, अब इससे समझ में आता है कि ज्योग्राफी में वाइल्ड लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपने अभी देखा होगा कि कल भी मैंने जब पढ़ाया था सो ज्योग्राफी में वाइल्ड लाइफ से क्वेश्चन आया हुआ था। अब ये क्वेश्चन देखिए कि with regard to project tiger Which of the following statement is not correct? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? It was launched in India in the year 1973. The objective of the project is to preserve the habitats and tigers therein as their natural heritage. The project emphasized to ensure viable population of tigers in India. There are no tiger reserves in the northeastern part of India. आए हाय, क्या बात है भाई साहब, इसका क्वेश्चन का जवाब तो आप बिल्कुल सीधे सीधे दे देंगे। देखो भाई, प्रोजेक्ट टाइगर की बात आपको करते हैं तो आपको मालूम है प्रोजेक्ट टाइगर हमारे देश में 1 अप्रैल 1973 को शुरू किया गया था, बिल्कुल सही है। प्रोजेक्ट टाइगर क्यों शुरू किया गया था? ताकि हमारे देश में जो डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन ऑफ टाइगर्स है उसको प्रिजर्व किया जा सके, बिल्कुल सही है। याद रखिएगा। एक और चीज है कि पॉपुलेशन बढ़ानी थी, लेकिन भैया इन्होंने कहा कि नॉर्थ ईस्ट में कोई भी टाइगर रिजर्व नहीं है। कैसी बात कर रहे हो भाई साहब? नॉर्थ ईस्ट में आपका डंपा टाइगर रिजर्व है जो कि आपका मिजोरम में है, पंकुई टाइगर रिजर्व है, नमदापा नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश में। तो नॉर्थ ईस्ट में भरे हुए हैं भाई साहब, आपका डंपा है, पंकुई है, नमदापा है, ये सब आपके नॉर्थ ईस्ट में ही तो आते हैं। तो नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारे टाइगर रिजर्व्स हैं। राइट आंसर इज डी, बहुत अच्छे, शाबाश। सो 32 का राइट आंसर डी है, याद रखिएगा। सो आप डंपा देख सकते हैं मिजोरम में, पाकुई अरुणाचल प्रदेश में, ओरांग आसाम में, नमदापा अरुणाचल प्रदेश में, ऐसे बहुत सारे हमारे टाइगर रिजर्व जो हैं <coughs> वो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट्स में हैं, बिल्कुल सही है। चलिए देखिए फिर एक और question national wild life and reserve से भाई साहब। तो भाई साहब ये देख सकते हैं वाइल्ड लाइफ से क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब ज्योग्राफी में वाइल्ड लाइफ करना ही करना है। So which of the following is not a biosphere reserve of India? क्या बात है। सो, आपको मालूम है कि बायोस्फीयर रिजर्व जो यूनेस्को में होते हैं, आपको मालूम है यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व्स भारत में आपको मालूम है सबसे पहले नीलगिरी आया था 1986 में। तो कौन सा नहीं है? अगस्त्या मलाई है, नॉकरेक है, ग्रेट निकोबार है या ग्रेट हिमालयन है? जल्दी बताओ कि इनमें से कौन सा जो है वो बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है। बहुत इजी। तो कौन सा इसमें से बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है? 33, जल्दी जवाब। लेफ्टिनेंट महेंद्र सिंह, बहुत बढ़िया। आनंद दुबे, क्या बात है, जवाब आ रहे हैं भाई साहब। अरज रस्तोगी, बहुत अच्छा। सो बेटा याद रखिएगा राइट आंसर है D, the great Himalayan national park. ये जो है बेटा आपका बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है और बायोस्फीयर रिजर्व की शुरुआत 1986 में हुई थी। ये देखिएगा हमारे देश में ये कोल्ड डेजर्ट है, याद रखिएगा कोल्ड डेजर्ट है हिमाचल प्रदेश में, नंदा देवी है उत्तराखंड में, खंगन डोजगा है सिक्किम में, और <clears throat> देहांग देबांग है अरुणाचल प्रदेश में, मानस आसाम में, डिब्रू साइखोवा आसाम में, नॉर्केक मेघालय में, पन्ना मध्य प्रदेश में, पंचमढ़ी मध्य प्रदेश में, अचानकमार जो है मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में, कच्छ गुजरात में, सिमलीपाल उड़ीसा में और सुंदरबन वेस्ट बंगाल में। सो आप देख सकते हैं कि भाई साहब ये ग्रेट हिमालयन जो है वो नेशनल पार्क है, कोई भी बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है। आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि हमारे बायोस्फीयर रिजर्व में सबसे पहले कौन सा जोड़ा गया था। तो सबसे पहला जो बायोस्फीयर रिजर्व था वो 1986 में नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व जो कि तमिलनाडु में स्थित है उसे जोड़ा गया था। बहुत बढ़िया, शाबाश। तो आप देख सकते हैं कि ज्योग्राफी में भाई साहब आपके जो क्वेश्चंस हैं वो वाइल्ड लाइफ से आ रहे हैं। तो ये है बेटा पोस्टमार्टम, हम कारण देख रहे हैं, हम एक पैटर्न देख रहे हैं कि किसके किसके क्वेश्चन ज्यादा पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब आगे देखिएगा ट्रांसपोर्ट से क्वेश्चन है रेलवेज में, भाई साहब क्या बात है। तो ऑन ट्रांसपोर्ट सिस्टम यूपीएससी को बहुत पसंद है। Which of the following statement with regard to Indian railways is not correct? The Indian railway networks have been developed throughout the Konkan coast. There is a very low density of railway lines in the Himalayan region. The North Indian plains has a dense network of railways. At present, India has the largest railway network in the world. भाई साहब अब देखो, भाई साहब इस क्वेश्चन को कौन नहीं कर लेगा बताओ। तो आपको मालूम है कि हमारी जो कोंकण कोस्ट है, महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटका, वहां पर बाकायदा पूरा कोंकण रेलवे बना हुआ है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। भारत में हिमालयन रीजन में जाहिर सी बात है कि रेलवे नेटवर्क बहुत कम है और नॉर्दर्न पार्ट जो है हमारा बहुत डेंस है, इसीलिए नॉर्दर्न रेलवे का एरिया सबसे ज्यादा है, ठीक है। Largest railway network in the world, ये बिल्कुल गलत है बेटा। भारतीय रेलवे जो है लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क नहीं है। दुनिया में सबसे बड़ा लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क यूएसए में है, सेकंड नंबर पर जो है रशिया में है, थर्ड नंबर पर जो है चाइना में है और चौथे नंबर पर बेटा इंडिया में है। तो याद रखिएगा रेलवे नेटवर्क में हम दुनिया में चौथे स्थान पर आते हैं, ना कि पहले स्थान पर। तो चौथे स्थान पर हमारा रेलवे नेटवर्क है दुनिया में और एशिया में सेकंड है। वैसे मैं आपको बता दूं बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट, जब 1947 में अंग्रेज हमारे देश से गए थे तो उस समय हमारा रेलवे नेटवर्क वर्ल्ड में सेकंड नंबर पे और एशिया में सबसे बड़ा था। लेकिन अभी इस दुनिया में सबसे बड़ा यूएसए है, जहां पर रेलवे नेटवर्क करीब 2,28,000 किलोमीटर, रशिया में करीब करीब जो है 1,26,000 किलोमीटर, चाइना में लगभग लगभग पैंसठ हजार, पंचानवे हजार किलोमीटर और भारत में करीब करीब 67,000 किलोमीटर है। सो याद रखिएगा भारत का रेलवे नेटवर्क जो है वो दुनिया में इस समय चौथे पर है और एशिया में सेकंड है। और आपको एक और बड़ा सा फैक्ट बताऊं कि अंग्रेज जब हमारे देश से 1947 में गए थे तो उस समय भी भारत का रेलवे नेटवर्क करीब करीब 55,000 किलोमीटर का था और आज हम 67,000 पे, मतलब आप समझ लीजिए कि 75 साल में हमने अपने रेलवे नेटवर्क में बहुत कम ही चीजें जोड़ी हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 35, ये देखिएगा, which of the following statement with regard to the Mediterranean agriculture is correct? भाई साहब मेडिटेरेनियन एग्रीकल्चर, कितनी बार मेडिटेरेनियन क्लाइमेट आपको पढ़ाया गया है। The Mediterranean agriculture is highly specialized commercial agriculture. It is intensive subsistence agriculture, uh, dominated by wet paddy cultivation. It is a primitive subsistence agriculture. Viticulture specialty of the Mediterranean region. भैया देखो, अब आप सबको मालूम है कि मेडिटेरेनियन क्लाइमेट कहां पाया जाता है। देखो बेटा, ये हमारा एशिया है, ये यूरोप है और ये अफ्रीका है। तो ठीक है, ये एशिया है, ये यूरोप है और ये अफ्रीका है। इसके बीच में जो ये एरिया है ना, ये है बेटा मेडिटेरेनियन सी। अब मेडिटेरेनियन सी की सबसे बड़ी खासियत क्या है, आपको मालूम होना चाहिए कि मेडिटेरेनियन सी की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यहां पर विंटर रेनफॉल होती है, और विंटर रेनफॉल होने की वजह से यहां पर क्या होता है कि यहां पर सिट्रस फ्रूट्स पाए जाते हैं, खट्टे फल, जैसे ऑरेंजेस हैं, ग्रेप्स हैं, लेमन्स हैं, ऑलिव्स हैं, ये सब। अब यहां पर ये एरिया जो है दुनिया में वाइन प्रोडक्शन के लिए बहुत मशहूर होता है, क्योंकि यहाँ के जो किसान होते हैं बेटा वो विटीकल्चर करते हैं, मतलब वो अंगूर की खेती कमर्शियल पर्पस के लिए करते हैं। बिल्कुल सही है। तो चौथा स्टेटमेंट तो यहां पर बिल्कुल सही दिख रहा है कि यहाँ के जो किसान हैं वो विटीकल्चर करते हैं। अब देखो एलिमिनेशन लगा दो, ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ये गलत हो गया, ठीक है बेटा। यहां पर सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर तो होता ही नहीं है, क्योंकि सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर का मतलब होता है कि जब किसान किसानी जो है पैसा कमाने के लिए नहीं, अपना पेट भरने के लिए करता है, तो ऐसा तो यहां बिल्कुल नहीं है, मतलब तीसरा तो गलत हो गया। तो देखिए आंसर अपने आप ही सामने आ गया वन एंड फोर, क्योंकि ये भी गलत है, क्योंकि इस एरिया में बेटा कंप्लीटली कमर्शियल एग्रीकल्चर होता है। सो यहां पर कमर्शियल एग्रीकल्चर होता है, बहुत ही मशहूर है। और ये जो एरिया है पूरा का पूरा याद रखिएगा, वो बेसिकली आपका जो है एरिया जो है वो बहुत ही ज्यादा मशहूर है वाइन प्रोडक्शन के लिए। दुनिया के बहुत बड़े बड़े विनयार्ड्स आपको यहां पर मिलेंगे भाई साहब, याद रखिएगा। ये मौसम आपको जो है कहां मिलेगा, स्पेन में मिल जाएगा। ये मौसम आपको जो है अल्जीरिया में मिल जाएगा, मोरक्को में मिल जाएगा, पोर्चुगल में मिलेगा, फ्रांस में मिलेगा, इटली के सदर्न पार्ट में मिलेगा, ठीक है। सो ये बहुत शानदार क्लाइमेट होता है और यही मेडिटेरेनियन है जिसके वजह से क्या होता है कि ये देखिए इधर भारत है हमारा, ये हमारा इंडिया है, और आप देखेंगे इस मेडिटेरेनियन के वजह से ही भारत में भी सर्दियों में बारिश होती है, जनवरी और दिसंबर और फरवरी के महीने में, जिसे बेटा हम लोग वेस्टर्न डिस्टर्बेंस कहते हैं, क्योंकि भारत के वेस्ट से आता है, याद रखिएगा। क्लियर है? बहुत अच्छे, शाबाश। लाइक और शेयर कर दो यार, मजा आ गया, क्या बात है भाई। हंड्रेड लाइक्स तो पहुंचा दो, हंड्रेड लाइक्स और हंड्रेड लाइव होने चाहिए। अच्छा एक बात बताओ बेटा, कल जो मैंने आप लोग को पढ़ाया था ओलंपिक्स, सब कुछ क्लियर हो गया था कल ओलंपिक्स में? ओलंपिक्स से लेकर के एक एक क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया कि नहीं हुआ? अच्छा सच बताना कि कल ओलंपिक्स की समरी आपको कैसी लगी थी? मतलब मैंने पूरा टोक्यो ओलंपिक एक क्लास में आपको करा दिया, सारी की सारी समरी आपको बता दी, कल आपको कैसा लगा था जल्दी बताइएगा सारे लोग, ठीक है? शाबाश, आगे बढ़ते हैं। ये देखिएगा ज्योग्राफी से एक और क्वेश्चन है कि which of the following statements with regard to the winter solstice is correct. अब देखो बेटा, ये थोड़ा सा विवादास्पद क्वेश्चन है, समझो बेटा। अब इन्होंने यहां पर पूछा है विंटर सॉलिस्टिस। अब देखो ध्यान से, अब आपको मालूम है बेटा कि यहां पर प्रॉब्लम क्या है, समझो यहां पर प्रॉब्लम क्या है इस क्वेश्चन में, समझो। क्योंकि विंटर सॉलिस्टिस की बात अगर जब हम करते हैं, ठीक है, ठीक है, तो जब हम बात विंटर सॉलिस्टिस की करते हैं, समझो बेटा, तो यहां पर क्वेश्चन में यह स्पेसिफाई नहीं किया है कि ये विंटर सॉलिस्टिस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं या सदर्न हेमिस्फीयर की कर रहे हैं, क्योंकि आपको मालूम है कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो विंटर सॉलिस्टिस होती है वो 21 दिसंबर को होती है, बाईस, इक्कीस बाईस दिसंबर को, और सदर्न हेमिस्फीयर में 21 जून को होती है। अब मतलब समझ रहे हैं, मतलब जिस दिन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये 22 दिसंबर को होती है और सदर्न हेमिस्फीयर में 21 जून को होती है। लेकिन अब हमने मान लिया कि भारत के हिसाब से पेपर बनाया गया है, तो हमने मान लिया कि इसे जो है हम एक्सक्लूड कर देते हैं। तो विंटर सॉलिस्टिस में मतलब यह है कि ये 22 दिसंबर से रिलेटेड क्वेश्चन कर रहे हैं। तो south pole experience 24 hours of darkness, it occurs on June 21। The north pole experiences 24 hours of darkness, the sun is at aphelion. तो जाहिर सी बात है कि जब हम भारत के लिए हिसाब से कर रहे हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, सो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का मतलब क्या है कि 22 दिसंबर को भारत में जो होगा वो सबसे ठंडा दिन होगा और सबसे छोटा दिन होगा, ठीक है। अब समझो बेटा, अब जब जाहिर सी बात है कि ये हमारा अर्थ है, ये हमारा इक्वेटर है, ये tropic of Cancer, tropic of Capricorn, तो 22 दिसंबर के दिन सूरज जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पर होता है, तो यहां पर तो रोशनी पहुंचती ही नहीं है, तो इस वजह से नॉर्थ पोल में जो है वो पूरा का पूरा अंधेरा होगा, याद रखिएगा, ठीक है। So right answer will be C. तो हालांकि यहां पर क्वेश्चन में यह स्पेसिफाई नहीं था कि हम सदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की, क्योंकि आपको मालूम है कि भारत में जो विंटर सॉलिस्टिस होती है वो 22 दिसंबर को है, लेकिन Australia, New Zealand, Argentina, South Africa side चले जाएंगे तो वहां 21 जून को होती है, बिल्कुल उल्टा क्लाइमेट होता है, ठीक है बेटा। लेकिन क्योंकि ये क्वेश्चन भारत में आया है तो हमने मान लिया कि भारत के ही कंटेक्स्ट में बात हो रही है, तो हमने आंसर कर दिया, ठीक है। बहुत अच्छे भाई, पढ़ाई की है यार बच्चों ने, क्या बात है, बहुत बढ़िया, शाबाश।
ये देखिए ज्योग्राफी, अब देखो बेटा इसको मिलाने की कोशिश करो। अब देखो पोस्टमार्टम क्या है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। आपने परसों सीएपीएफ का पेपर दिया होगा और उसमें भी आपने देखा होगा कि ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट पूछा गया है। इसका मतलब ये एवरग्रीन फॉरेस्ट is important, याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है, हाँ जी, बहुत बढ़िया, समझिएगा। Tropical evergreen rain forest biome provides the optimum environmental condition for the growth of plants and animals. Which of the following statement regarding this is not correct? देखो भैया यहां पर पूछा गया है ट्रॉपिकल एवरग्रीन एरियाज में कौन सा करेक्ट नहीं है। It has heavy rainfall and high temperature throughout the year. The biome is also called the megathermal biome. The evergreen rainforest biome extend between 10 degree north and 10 degree south. The maximum development of this biome has taken place in central and southern California and northwestern coastal lands of Africa. <coughs> भाई साहब अब इस क्वेश्चन को देखो भाई, यहां पर, अब यहां पर इस क्वेश्चन को देखो और समझने की कोशिश करो। भैया पहली चीज आपको मालूम है कि एवरग्रीन जो होते हैं वो वहां पर होंगे जहां बारिश ज्यादा होती है, और बारिश ज्यादा कहां होती है बेटा? बारिश ज्यादा जो है इक्वेटर के आसपास होती है, ये तो आपको मालूम है। तो जाहिर सी बात है कि ये बिल्कुल स्टेटमेंट सही है। ये मेगा थर्मल है क्योंकि गर्मी भी होती है और ये 10 डिग्री के आसपास पाए जाते हैं। अब यहां पर देखो क्या लिखा हुआ है, कैलिफोर्निया। अरे भैया थोड़ा ध्यान लगाओ, कैलिफोर्निया अमेरिका के वेस्टर्न पार्ट में डेजर्ट है बेटा, तो कैलिफोर्निया तो डेजर्ट एरिया है भैया, वहां पर कहां पर तुम्हें एवरग्रीन फॉरेस्ट मिल जाएंगे। So right answer will be D, याद रखिएगा। सो कैलिफोर्निया तो बेटा अमेरिका का डेजर्ट एरिया है, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी। आपने सुना होगा कैलिफोर्निया में वो बहुत ही फेमस जो डेथ वैली है, डेथ वैली आपने सुना होगा कैलिफोर्निया में ही है, तो वो तो डेजर्ट है बेटा, याद रखिएगा। हाँ जी, तो right answer will be D, बिल्कुल आसान है बेटा। मेगा थर्मल, थर्मल होता है ना, क्योंकि जाहिर सी बात है ये इक्वेटर के आसपास पाए जाते हैं और इक्वेटर के पास पाने की वजह से गर्म होते हैं ना बेटा, थर्मल है। तो कैलिफोर्निया देखते ही आपको आंसर मालूम चल जाना चाहिए, क्योंकि कैलिफोर्निया तो अमेरिका के वेस्ट में है और वेस्टर्न साइड में अमेरिका में डेजर्ट्स वगैरह एरिया है, याद रखिएगा, ठीक है, हाँ जी, बहुत बढ़िया, क्या बात है भाई। भाई साहब लेकिन बच्चे नहीं बढ़ा रहे हो आप तुम लोग, मतलब लाइक और शेयर तो बढ़ ही नहीं रहे हैं भाई साहब, बड़े ढीले बच्चे हैं हमारे। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ऊपर वाला सब देख रहा है, मेरी मेहनत देख रहा है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, शाबाश। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 38 ज्योग्राफी से आया हुआ है।
सुनामीज वेव्स, अब देखो tsunami waves are the under sea occurrence of earthquake exceeding 7.5 on Richter scale. Which of the following statement regarding this is not correct? अब देखो ये not correct बहुत पूछते हैं यूपीएससी वाले, और होता क्या है सच बताऊं कि 10 में से 2 बच्चे ऐसे होते हैं जो नॉट शब्द देख ही नहीं पाते हैं और गलत आंसर कर देते हैं। It is, it often generate strong waves, अच्छी बात है। The Pacific coast are most vulnerable to tsunamis. Tsunami waves are also called high energy tidal waves और seismic sea waves. Tsunami is a Latin word. क्या बात है भाई साहब, जल्दी बताओ सुनामी क्या होता है बेटा। देखो ये पानी है भाई, देखो ये जो है बेटा हमारा पानी है, और ये पानी के ऊपर जो हल्की हल्की ये होती है ये वेव्स होती हैं। लेकिन जब पूरे पानी का कॉलम ऊपर उठे तो बेटा इसे सुनामी कहते हैं। ये बेसिकली तब होता है जब समुंदर के नीचे कोई वॉल्केनिक इरप्शन हो जाए या कोई दो प्लेट्स आपस में टकरा जाएं, जो कि अर्थक्वेक हो गया या वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, जिसके वजह से सुनामी आती है। लेकिन आपको यह बहुत अच्छे से मालूम होना चाहिए कि सुनामी जो है it is a Japanese word, it is not a Latin word. बिल्कुल सही है, राइट आंसर बेटा डी हो जाएगा। तो सुनामी जो है बेटा वो लैटिन वर्ड नहीं है, जापानीज वर्ड है, और ये जापान में सबसे ज्यादा ही प्रिवेलेंट है, आपको मालूम होना चाहिए। जापानीज सुनामी आपको मालूम है बहुत ही फेमस होती हैं। ये पैसिफिक कोस्ट के आसपास आपको जापान में, इंडोनेशिया में, सखाइलन आइलैंड्स में, ठीक है, इधर आप अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के साइड पे आपको दिखाई दे सकती हैं, याद रखिएगा। तो पैसिफिक कोस्ट पे ज्यादा ये जापानीज वर्ड है, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, तो जापानीज वर्ड है जिसका मतलब होता है हार्बर वेव, याद रखिएगा। सो जापान में ही सबसे ज्यादा प्रिवेलेंट है भाई साहब, याद रखिएगा, ठीक है। जल्दी देखिए, बहुत अच्छे, शाबाश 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 शाबाश, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे भाई साहब, आप लोग मचा रहे हैं तबाही, और ऐसे ही तबाही मचाते रहिए, बहुत तगड़े आंसर दे रहे हैं भाई साहब, ठीक है, शाबाश, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे, ठीक है, ओके बच्चों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मूविंग फॉरवर्ड, अब देखो कंटेक्स्ट ज्योग्राफी, आए हाय आए हाय geography. Which of the following statement with regard to the cloud burst is are correct? Cloud burst मतलब आपने सुना होगा ना, बादल फट जाते हैं आए दिन। अब क्लाउड बर्स्ट के हिसाब से पूछा गया कौन सा सही है। It is defined as a sudden localized very heavy downpour without thunder and lightning. It mostly occurs in the hilly areas. ये तो गारंटी है कि भैया क्लाउड बर्स्ट हमेशा पहाड़ों के वाले एरिया में होते हैं, कश्मीर में, हिमाचल में, उत्तराखंड में। कारण यह है कि वहां पर जो है बादल पहाड़ वगैरह से टकरा जाते हैं। तो भैया ये स्टेटमेंट तो गारंटी सही है, मतलब दो तो हो गई होगा, गारंटी सही है मतलब ये तो गया।
अच्छा, डिफाइंड एज सदर्न लोकलाइज्ड, बिल्कुल सही है, बहुत तेज पानी बरसता है, पहला भी गारंटी सही होगा, मतलब ये भी गया और ये भी गया, आंसर अपने आप सामने आ गया। भैया इसे कहते हैं द ग्रेट एलिमिनेशन मेथड। भाई साहब ये कौन सा मेथड है? द ग्रेट एलिमिनेशन, क्योंकि ये भी सही है और ये ड्यूरिंग द डे टाइम, ऐसा कोई वो थोड़ी ना है कि भैया क्लाउड बस सिर्फ दोपहरिया में होगा, रात में नहीं हो सकता क्या, ऐसा कोई भी रीजन नहीं है। बिल्कुल सही है, शाबाश, बहुत बढ़िया। भाई साहब देखिए, कहते हैं ना एलिमिनेशन मेथड हमेशा काम करता है बेटा, ये ऐसा मेथड है जो कभी फेल नहीं हुआ। मतलब जब आपको तीन चार स्टेटमेंट मिल गए ना तो गारंटी मान लीजिए चार में तो गारंटी एलिमिनेशन काम कर ही जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। The great elimination method, yes. Question number 40 geography से आया है भाई साहब। Which of the following with regard to the aridisol is one of the soil orders is not correct? Aridisol, अब समझो, नाम से समझने की कोशिश करो, aridisol, lack of water for plants during the most part of the year, high organic matter, large accumulation of carbonates at depth, absence of deep wide cracks. अब देखो पूछा गया है एरिडीसॉल। अब एरिडीसॉल आपको मालूम है, नाम से देखो बेटा आराम से, एरिडीसॉल, एरिडीसॉल मतलब ये एरिड एरिया में होगा। एरिड एरिया का मतलब क्या होता है? ड्राई एरियाज, ड्राई एरियाज। तो ये ऐसी सॉइल है जो ड्राई एरियाज में, मतलब कि ये सॉइल आपको बेसिकली डेजर्ट में मिलती है। अब जाहिर सी बात है कि जो सॉइल डेजर्ट में मिलेगी वो बिल्कुल भी ऑर्गेनिक नहीं हो सकती है। सो राइट आंसर बेटा आपके सामने आ गया। हाई ऑर्गेनिक मैटर कैसे होगा भैया एरिड सॉइल में? क्योंकि ये सॉइल जो है बेटा एरिड है, मतलब कि ये जो है बहुत सैलाइन होती है, ये डेजर्ट एरिया में पाई जाती है और इस वजह से इसके अंदर बिल्कुल भी जो है ऑर्गेनिक मैटर अच्छे नहीं होते हैं। राइट आंसर बेटा बी हो जाएगा। शाबाश। ओहो, जनरल साइंस। अब देखो जनरल साइंस का एक क्वेश्चन है, what is the maximum number of states of matter? आय हाय, मजा आएगा इस क्वेश्चन में। तो maximum number of states of matter कितने हैं? 3, 4, 5 और वेरिएबल, जल्दी बताओ। तो maximum number of states of matter, भाई क्लास 6 में पढ़ा था हमने, स्टेट ऑफ मैटर 3 होते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस। ये तो 3 हमने क्लास 6 में पढ़े थे, लेकिन यहां पर पूछा है मैक्सिमम कितने होते हैं। सो 2 और आ गए हैं, आपको मालूम होगा, एक है इसमें प्लाज्मा और एक है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। हाँ जी, तो बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, तो टोटल हो गए 5। तो सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, तो total state of matter will be 5। ठीक है, बताओ यार, तबाही मचा दोगे कि नहीं तुम लोग एग्जाम में? मतलब भाई साहब पोस्टमार्टम करेंगे, बिल्कुल कहते हैं ना बेटा, मौत का पूरा कारण बता डालेंगे क्यों मौत हुई इंसान की, आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हो रहा है वो मैं बताऊंगा, टेंशन ना लो। फ्राइडे के दिन देखना रिपोर्ट आएगी क्या जबरदस्त, ठीक है आपकी। अब देखिए केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, the chemical properties of an element depends upon, भाई साहब इससे आसान क्वेश्चन क्या ही होगा। तो number of isotopes of the element, the mass number of the element, the total number of neutrons in the element, the number of electrons in the outermost shell of the element. भैया यही तो सबसे अच्छा क्वेश्चन है कि केमिकल प्रॉपर्टीज किस पे डिपेंड करती हैं। तो कोई भी जो एलिमेंट होता है, अब जाहिर सी बात है इसका आंसर सब लोग बता दोगे। तो बेटा जो कोई भी एलिमेंट होता है उसमें कौन सा, जल्दी बताओ। हाँ जी, अब मैं इसको थोड़ा हिंट दूंगा तो आप खट्टे से बता दोगे। तो भाई आपको मालूम है, ठीक है, हाँ जी। अब समझो कि जो भी हमारा एलिमेंट होता है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है आउटर मोस्ट शेल, क्योंकि वहीं से जो है वो ऐड कर सकता है या डिकम्पोज कर सकता है। तो बिल्कुल सही है, राइट आंसर बेटा डी हो जाएगा। तो number of electrons in the outermost shell, उसी से तो सब कुछ निर्भर करता है। तो chemical properties of element depends upon the number of electrons in the outermost shell of an element, because the electrons plays the most important role on the bond formation and dissociation. So bond का फॉर्मेशन होगा या डिसएसोसिएशन होगा वो तो आउटर मोस्ट ही शेल में हो सकता है, तो इसलिए बिल्कुल सही राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, शाबाश। नेक्स्ट फिजिक्स का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 43, which one of the following statement is not correct? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? The cathode rays originate from cathode and proceed towards the anode in a cathode ray discharge tube. The television picture tubes are nothing but the cathode ray tubes. The cathode ray rays themselves are not visible. The characteristics of cathode rays depends upon the nature of the gas present in the cathode ray tube. भाई ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, not correct पूछा गया है, ठीक है। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है बेटा? सी, प्रशांत सक्सेना, सीडीएस में सिर्फ तीन सब्जेक्ट आते हैं, जीएस, इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग नहीं आती है, याद रखिएगा। सो बेटा कैथोड रे के बारे में आपको मालूम है, तो कैथोड रे इस पे कुछ भी निर्भर नहीं करती है कि भाई साहब की जो आपका आ, कैथोड रे ट्यूब में कौन सी गैस भरी है, इससे उस पर कोई असर नहीं है। राइट आंसर बेटा डी हो जाएगा। तो राइट आंसर डी है क्योंकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कैथोड रे में कौन सी गैस भरी है, इससे उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता।
अब देखो 44 एक और साइंस का क्वेश्चन है, केमिस्ट्री से क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 44। इसके बाद अब आप देखेंगे कि साइंस के क्वेश्चन अब नहीं आएंगे क्योंकि लगभग 22-23 क्वेश्चन साइंस के होने थे, वो इन्होंने सारे दे दिए। The molecular mass of a sulphuric acid 98, if 49 gram of the acid is dissolved in water to make 1 litre of solution, what will be the strength of the acid? अरे भाई साहब, तो ये तो बहुत ही आसान है। हाँ जी, तो बेटा ये तो क्वेश्चन आप आराम से कर लोगे, ठीक है भाई। ये देखो, तो यहां पर पूछा गया है molecular mass of sulphuric acid is 98, if 49 gram of the acid is dissolved in water to make it 1 litre solution, what will be the strength of the acid? भैया स्ट्रेंथ क्या होगी, उसमें कोई नॉर्मलाइजेशन पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। So strength will be 1 normal, जो 1 लीटर है तो right answer will be B. शाबाश, कोई बात नहीं, ये अच्छा तरीका है। सत्यम कुमार बहुत अच्छा। बेटा मैं आप लोग को यह भी सिखाना चाहता हूं कि ये कोई आवश्यकता नहीं है कि आपको सारे क्वेश्चन करने हैं, ये बिल्कुल आवश्यकता नहीं है बेटा। सीडीएस में 120 क्वेश्चन आते हैं, जीएस में, जीएस में 120 क्वेश्चन आते हैं, लेकिन याद रखिएगा कि अगर आप 70-80 क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करते हैं और बिल्कुल सही करते हैं तो आपका सिलेक्शन रुकता नहीं है। तो 70-80 क्वेश्चन करो लेकिन परफेक्टली करो, तो कोई जरूरी नहीं है कि क्वेश्चन नहीं आता तो आपको करना ही करना है, नहीं करना है, छोड़ देना है। नेक्स्ट है ज्योग्राफी। आए हाय, which one of the following statement with regard to the jet stream and upper level tropospheric wave is not correct? भैया जेट स्ट्रीम्स के बारे में आपने सुना होगा, तो कौन सा करेक्ट नहीं है? भारत के बारे में तुम लोग पढ़ते हो, आपको मालूम है कि भारत में जेट स्ट्रीम्स कब दिखाई देती हैं? तो ये बहुत ठंडी हवाएं होती हैं जेट स्ट्रीम्स, ये अपर ट्रोपोस्फेयर में होती हैं और इसी वजह से जेट स्ट्रीम्स आप देखेंगे कि भारत में सर्दियों में दिखाई देती है। It is a narrow band of high velocity wind, बिल्कुल सही है। It follows the wave path near the troposphere, सही है। Jet stream are typically continuous over long distance. In summer the polar front jet achieves the maximum. अब देखो पोलर भी है और समर भी है। अब देखो बेटा क्वेश्चन को समझो यहां पर कि पोलर और समर आपस में कैसे मिल सकते हैं। जहां पोलर एरिया आ गया वहां पर गर्मी कैसे आ सकती है, समझ रहे हो बात को? जहां पोल शब्द आ गया वहां समर कैसे आएगा, या जहां समर आ गया वहां पोल कैसे आएगा, क्योंकि पोल के साथ विंटर होगा और समर के साथ हमेशा इक्वेटर होगा। राइट आंसर डी है, ठीक है। हाँ जी, अमीषा शर्मा बेटा ज्योग्राफी स्ट्रॉन्ग करना बहुत आसान काम है, मेरा बैच शुरू हो रहा है कल से अनअकैडमी पर आ जाइए। उसके अलावा मैं यहां पर जितनी आपकी मदद कर सकता हूं मैं कर रहा हूं। भाई साहब लाइक बटन सारे लोग दबा दो, अभी तक 100 लाइक हम लोग पहुंचे नहीं है, अभी तक कितने लाइक हैं? सिर्फ और सिर्फ 71, क्या बात है, बहुत कम है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब देखो भाई साहब, परसों से आप लोगों के लिए बहुत तगड़ी चीज शुरू हो रही है, फ्री प्रैक्टिस बैच शाम को साढ़े छह बजे। अब आपको टॉपिक वाइज भी पढ़ना होगा, हर एक टॉपिक वाइज हम लोग पढ़ेंगे शाम को साढ़े छह बजे परसों से, आइएगा जरूर। और याद रखिएगा बेटा करंट अफेयर्स आपने सीएपीएफ में देख लिया, पंद्रह क्वेश्चन आए थे और सारे सारे मेरे से आए थे। तो भाई सीडीएस में कम से कम बीस क्वेश्चन आने हैं, तो मैं पूरी एक साल की करंट अफेयर्स शुरू कर रहा हूं नवंबर दो हज़ार बीस से, इस फ्राइडे याद रखिएगा साढ़े तीन बजे से, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, शाबाश। अगला क्वेश्चन ज्योग्राफी में देखिएगा, फिर एक और क्वेश्चन आता है, the Gulf Stream is a poleward flowing current in the Atlantic Ocean. बेटा गल्फ स्ट्रीम सुनो, which of the following statement regard to this is not correct. भाई पहले तो आपको मालूम होना चाहिए कि गल्फ स्ट्रीम क्या है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि गल्फ स्ट्रीम जो है ये बेटा एक वार्म करंट है, गर्म करंट है। और गर्म करंट क्या होते हैं? हमेशा इक्वेटर से पोल की तरफ चलते हैं। ठंडे करंट जो होते हैं वो पोल से इक्वेटर की तरफ भागते हैं, गर्म करंट इक्वेटर से पोल। तो गल्फ स्ट्रीम जो है गर्म करंट है, जैसे लैब्राडोर जो है ठंडा करंट है। तो it is similar to Kuroshio current in North Pacific, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि कुरोशियो जो है वो भी बेटा एक वार्म करंट है। It transport warm tropical water towards polar region, बिल्कुल सही है, क्योंकि भैया मैंने अभी बताया है this current is a major factor in weather along the east coast of USA. देखो क्वेश्चन नंबर 46 को देखिएगा, बिल्कुल सही है, ईस्टर्न कोस्ट ऑफ यूएसए बिल्कुल सही है। The warm water of the Gulf Stream sustains the coral reef of the western Pacific, बिल्कुल गलत है भाई साहब, यही स्टेटमेंट गलत है, याद रखिएगा, क्योंकि कोरल रीफ सस्टेन कैसे होंगे, क्योंकि बेटा ये तो आपका जो है ना ये पानी बहाता है बहुत तेजी से, तो इसमें कोई भी चीज सस्टेन नहीं हो सकती। राइट आंसर डी हो जाएगा। बहुत अच्छे, ठीक है, जल्दी बताओ। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, करते रहो, लगे रहो भैया, गलत नहीं होना चाहिए, बिल्कुल लगे रहो, बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
भाई ज्योग्राफी का कोर्स मेरा आ रहा है बिल्कुल। अब देखिएगा ज्योग्राफी से एक और क्वेश्चन है, which one of the following about sugar industry of peninsular India is not correct। भाई देखो, अब इस क्वेश्चन को अगर सॉल्व ना कर पाओ तो लानत है बेटा। Sugar industry in peninsular India, अब समझो, पहले आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे देश में शुगर इंडस्ट्रीज कहां पर है। तो अगर आपको मालूम है कि शुगर इंडस्ट्रीज भारत में आपको ज्यादातर यूपी में मिल जाएंगी और यूपी के अलावा आपको शुगर इंडस्ट्रीज महाराष्ट्र में मिल जाएंगी। अब पेनिनसुलर इंडिया का मतलब है कि ये एरिया, अब देखो और करो इसे भाई साहब, अब इस क्वेश्चन को नहीं कर पाए तो बहुत नाराजगी हो जाएगी मुझे। Sugar industry of peninsular India is not correct. High yield per hectare of sugar, high sucrose content, long crushing season, most of the mills in the peninsular are located mainly along the eastern coast. अब देखो आंसर तुम्हारे सामने है भाई साहब, समझो महाराष्ट्र कहां है? महाराष्ट्र मेरे भाई ये है। सो ये महाराष्ट्र कौन सी कोस्ट हो गई? ये तो वेस्टर्न कोस्ट हो गई ना। राइट आंसर डी है। यार क्या आंसर है, राइट आंसर डी है, क्योंकि महाराष्ट्र is western coast बेटा, not eastern coast. Eastern coast का मतलब हो गया तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, याद रखिएगा। वेस्टर्न कोस्ट का मतलब है गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका और केरला, याद रखिएगा। तो वेस्टर्न कोस्ट और ईस्टर्न कोस्ट, शाबाश। 48 करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है 2017 का, लेकिन आपको करना है। अब ये करंट अफेयर नहीं, एक तरह से इकोनॉमी है। रैंड या जार is the currency of, ये तो सबको मालूम होगा। रैंड करेंसी कहां की है भाई, ये सबको मालूम है, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर 48, रैंड ये बहुत ही मशहूर करेंसी है, कहां की है, किस देश की है? Burundi, Libya, Sudan, South Africa. Very easy question, ये एक्चुअली जो है मिसलेनियस का क्वेश्चन है। जल्दी बताओ रैंड, तो रैंड करेंसी जो है बेटा वो आपकी साउथ अफ्रीकन करेंसी है, बिल्कुल सही है। तो साउथ अफ्रीकन करेंसी है, right answer is D. Okay next, geography से आता है भाई साहब। एक देखो, अब देखो एक चीज पोस्टमार्टम में कितनी क्लियर हो रही है, समझो। पोस्टमार्टम में एक चीज कितनी क्लियर हो रही है कि ज्योग्राफी में वाइल्ड लाइफ, क्लाइमेट, वेजिटेशन और ट्रांसपोर्ट, मैंने चार टाइप के क्वेश्चन ज्योग्राफी में देखे हैं। अब देखो फिर ट्रांसपोर्ट से आया है। Which of the following port is located on an estuary? आपको क्लास में हजार बार पढ़ाया है एस्चुरी का मतलब क्या होता है। तो एस्चुरी का मतलब क्या होता है बेटा कि जहां पर रिवर का फ्रेश वाटर समुंदर के सॉल्टी वाटर से मिलता है, तो ये रिवर का फ्रेश वाटर है, समुंदर का सॉल्टी वाटर है। ये जो बीच में एरिया बनता है इसे बेटा एस्चुरी कहते हैं। और आपको मालूम है कि एक ही पोर्ट हमारे देश में एस्चुरी पे स्थित है, जो कि कौन सी रिवर पर है? रिवर जुआरी रिवर पर। तो जुआरी रिवर पर है, जल्दी बताओ, अब तो बता दोगे।
<coughs> बिल्कुल सही है। सो बेटा जुआरी रिवर पर है and that is Marma Goa, याद रखिएगा गोवा में है, जो कि इंडियन नेवल बेस भी है, बिल्कुल सही है बेटा। कोलकाता तो एक रिवरिन पोर्ट है, Kolkata is a riverine port, याद रखिएगा। ये परसों आपका सीएपीएफ में पूछा गया था कि भारत में रिवेरियन पोर्ट कौन सा है, सो कोलकाता है, याद रखिएगा। सो मार्मू गोवा एक एस्चुरी पर है। दरअसल एस्चुरी का मतलब होता है जहां पर रिवर का फ्रेश वाटर समुद्र के सी वाटर से मिलता है और बीच का जो एरिया होता है जहां पर सॉल्ट और सॉल्टी वाटर और फ्रेश वाटर मिलता है उसे बेटा एस्चुरी कहते हैं। और एस्चुरी पर याद रखिएगा मार्मू गोवा है। कांडला तो बेटा गुजरात में है, ये बेसिकली जो है एक चाइल्ड ऑफ पार्टीशन है। कोलकाता जो है रिवेरियन पोर्ट है और तूतीकोरिन हमारे देश का सबसे दक्षिणी पोर्ट है जो कि तमिलनाडु में है। आपको मालूम होना चाहिए कि तीन पोर्ट हमारे तमिलनाडु के बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें आपका चेन्नई, ठीक है, तूतीकोरिन और एन्नोर, ये तीन मेजर पोर्ट्स जो हैं वो तमिलनाडु में है, याद रखिएगा, ठीक है। बहुत अच्छे, लाइक और शेयर। अगला क्वेश्चन, ये देखिए स्टैटिक जीके से क्वेश्चन आया है कि which of the following statement is not correct. अब देखो भाई साहब, अब देखो इस क्वेश्चन को समझो भाई साहब, बहुत तगड़ा क्वेश्चन है। Pavo cristatus is the national bird of India. Nelumbo nucifera gaturn is the national flower of India. Ficus benghalensis is the national tree of India. Mangifera indica is the national animal of India. भाई साहब ये क्वेश्चन तो बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया मजेदार क्वेश्चन है ये तो भाई आपको मालूम होना चाहिए। देखो पावो क्रिस्टेटस ये क्या है? बेसिकली ये पीकॉक का नाम है, तो पीकॉक का जो नाम होता है ओरिजिनल नेम वो यही है, ठीक है, हाँ जी। Nelumbo nucifera girtana is national flower, ये बेसिकली लोटस को कहा जाता है, सही है। Ficus benghalensis the national tree of India, बिल्कुल सही है, बैंयन ट्री है। मंगीफेरा इंडिका, मंगीफेरा इंडिका बेटा मैंगो को कहा जाता है and it is not the national animal, ये नेशनल एनिमल नहीं, नेशनल वो है। तो right answer will be D, ये नेशनल फ्रूट है बेटा मैंगो, मंगीफेरा इंडिका याद रखिएगा, right answer will be D, mango ये नेशनल फ्रूट है ना कि national animal. National animal is Panthera, that is tiger. शाबाश, क्या बात है। तो देख सकते हो बेटा, ठीक है। So the magni the magnificent tiger Panthera tigris is the national animal of India, याद रखिएगा। आगे ओए होए, कंटेक्स्ट है करंट अफेयर्स का। Which of the following statement is the correct in relation to the GST bill passed by the Rajya Sabha in August 2016। अब देखो उस समय का ये करंट अफेयर्स था, लेकिन आपके लिए भी आज भी इंपॉर्टेंट है। क्यों, कौन सा करेक्ट है? It will replace all central taxes duties only by single tax. It will subsume central as well as state taxes. GST will be Levied on alcoholic liquor for human consumption और petroleum and petroleum product shall not be subjected to the, हाँ जी, लिवाई ऑफ जीएसटी। पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट सही है। अरे मेरे भाई, आपने नरेंद्र मोदी जी को सुना है कि नहीं? One nation one market, one nation one election, one nation one tax. तो एक राष्ट्र और एक टैक्स, तो जाहिर सी बात है ये सेंटर के साथ साथ सारे के सारे स्टेट टैक्सेस को भी सबस्यूम कर लेगा। Right answer will be B. पूछा गया है कौन सा सही है, याद रखिएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, 51 का राइट आंसर बी है, ठीक है, हाँ जी, शाबाश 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 शाबाश। अब देखो करंट अफेयर्स का है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। The sensitive information leaked in August 2016 concerns which of the following defence platforms of India. बेटा आपको मालूम होना चाहिए कि 2016 में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा कि 2016 में एक बहुत बड़ी defence इंफॉर्मेशन लीक हुई थी। किसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए? ये बहुत बड़ी लीक हुई थी भारत में, fifth generation fighter aircraft, helicopter, submarines या अनमैन्ड एरियल व्हीकल। जल्दी बताओ, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। तो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन भारत से लीक हुई थी किस चीज के बारे में 2016 में, बहुत ही फेमस है। तो याद रखिएगा कि हमारे देश में जो है सबमरीन्स की इंफॉर्मेशन लीक हो गई थी। A sensitive information leaked in August 2016 concerns submarine defense platform of India. The leak include details of the submarines underwater sensors, above water sensor, combat management system, torpedo launch system and specification, communication system and navigation system. तो ये बहुत खराब हुआ था भारत के साथ, याद रखिएगा। ये सबमरीन्स का डेटा हमारा लीक हो गया था, बाद में हमें बड़े सारे मॉडिफिकेशंस करने पड़ गए थे, ठीक है। अगला ये देखिए भाई साहब, ओलंपिक्स। अब देखो ये पेपर 2017 का है, समझो बेटा बात को। कल मैंने आपसे क्या कहा था कि जिस साल ओलंपिक होता है उस साल और उसके अगले साल क्वेश्चन ओलंपिक से आने ही आने हैं। अब ये 2017 का पेपर है और 2016 के ओलंपिक का क्वेश्चन देखिए यहां पर पूछा गया है, ठीक है। How many medals were won by India in 2016 summer Olympics. तो 2016 के समर ओलंपिक्स में भारत ने कितने मेडल जीते थे? भाई साहब ओलंपिक से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, याद रखिएगा। हाँ जी, ओलंपिक से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्योंकि इस बार 2020 हुआ है तो इस बार सीडीएस में आना है, इसीलिए कल मैंने ओलंपिक्स की क्लास आपको पूरी पढ़ा दी थी। अब बात आती है कि रियो ओलंपिक्स में आपको मालूम है कि रियो ओलंपिक्स में एक तो बैडमिंटन में आया था, पीवी सिंधु जी ने जीता था। आपको मालूम है रियो ओलंपिक्स हमारे लिए अच्छा नहीं रहा था ज्यादा, इसमें सिल्वर जीता था। और दूसरा जो है बेटा मेडल साक्षी मलिक जी ने जीता था, बिल्कुल सही है, साक्षी मलिक ने जीता था, याद रखिएगा, ब्रॉन्ज मेडल। तो हमने सिर्फ दो मेडल जीते थे, याद रखिएगा, रियो ओलंपिक्स ऑफ 2016 में, ठीक है। तो लंदन में हमने जीते थे छह, रियो में जीते दो और टोक्यो में जीते सात। तो सात इस बार का हमारा बेस्ट है, याद रखिएगा, ठीक है। Sorry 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 sorry, Sorry, right answer A है, गलती से मैंने टू गोल्ड में लगा, सॉरी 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 बच्चा, राइट आंसर ए है, one silver and one bronze. तो एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज जीता था हमने, साक्षी मलिक ने ब्रॉन्ज और पीवी सिंधु ने जो है बेटा हमारा सिल्वर जीता था। Sorry, right answer will be A, ठीक है, टू गोल्ड नहीं होगा, A is the right answer. हाँ जी, तो A will be the right answer, मैंने गलत लगा दिया बेटा, ठीक है, सॉरी। आगे कंटेक्स्ट है करंट अफेयर्स से, India became a member of which of the following in 2016। अब आपको मालूम है कि 2016 में भारत इनमें से किसका सदस्य बना था? Non proliferation treaty, missile technology control regime, nuclear suppliers group या वेसनार अरेंजमेंट। जल्दी बताओ भाई साहब। तो 2016 में भारत जो है किसका सदस्य बना था, जल्दी बताओ। तो 2016 में non proliferation treaty, missile technology control regime जिसे एमटीसीआर कहा जाता है, या बेटा न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप जिसे एनएसजी कहते हैं, या वसनार अरेंजमेंट कहते हैं, जल्दी बताइएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जल्दी बताओ। तो 2016 में आपको मालूम है कि भारत जो है became the member of MTCR. MTCR जो होता है मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजाइम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इसलिए है कि जो देश हैं वो मिसाइल टेक्नोलॉजी पे कंट्रोल करें, डिसआर्मामेंट करें, ताकि बैलिस्टिक सिस्टम खत्म हो सके, ताकि दुनिया में नरसंहार का काम ना हो सके इनके द्वारा, याद रखिएगा। तो India became a member of the missile technology regime in 2016, establish April 1987। MTCR aims to limit the spread of ballistic missile and other unmanned delivery system that could be used for chemical, biological, nuclear attacks, याद रखिएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा 35 देश इसमें हैं और भारत 2016 में इसका मेंबर बना था, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी भाई साहब, ये क्वेश्चन देखो उस समय का था लेकिन आज कितना पॉपुलर हो रहा है। India signed an agreement in 2016 to develop a strategic port in one of its neighboring countries. What is the name of that port? Chabahar, Gwadar, Hambantota या मोंगला? जल्दी बताओ। तो भारत ने 2016 में एक अग्रीमेंट साइन किया था, आपको मालूम होना चाहिए भैया, बहुत ही इंपॉर्टेंट अग्रीमेंट था, क्योंकि भारत को क्या करना था, पाकिस्तान को बाईपास करना था। तो भारत पाकिस्तान को बाईपास करके सीधे अफगानिस्तान और ईरान में जो है वो अंदर आना चाहता था। तो भारत ने पाकिस्तान को बाईपास करने के लिए एक अग्रीमेंट किया था ईरान से, एक पोर्ट बनाने के लिए जिसे चाबहार पोर्ट कहते हैं। बिल्कुल सही है, चाबहार पोर्ट जो है ईरान के तेहरान के साथ हुआ रहा था, बिल्कुल सही है, शाबाश। ये पर्शियन गल्फ एरिया में था। ओके, अब देखो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, अब ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट होते हैं।
Which of the following statement is not correct in respect of the SAARC, जिसे बेटा आप कहते हैं South Asian Association for Regional Cooperation. It is headquartered is located in Kathmandu. China is the only country with an observer status in SAARC. The first SAARC summit was held in Dhaka. The eight, the 18th SAARC summit was held in Nepal. अब भाई ये देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो सार्क की जो शुरुआत है आपको मालूम है वो ढाका बांग्लादेश में हुई थी, पहली समिट वहीं हुई थी, ये सही है। हेडक्वार्टर बेटा काठमांडू में है, ये भी सही है। अब इन्होंने कहा कि सार्क में एकमात्र जो है ऑब्जर्वर चाइना है, तो मैं आपको बता दूं कि भाई साहब सार्क में आठ ऑब्जर्वर नेशंस हैं, एक नहीं आठ, जिसमें चाइना है, यूरोपियन नेशन है, जापान है, साउथ कोरिया है, मॉरिशस है, म्यांमार है, यूएसए है। So right answer will be B. तो कौन सा गलत है? राइट आंसर बेटा बी गलत है, क्योंकि सार्क में जो है आठ ऑब्जर्वर नेशन है ना कि एक। तो आप देख सकते हैं कि इसमें चाइना है, यूरोपियन यूनियन है, ईरान है, जापान है, South Korea, Mauritius, Myanmar and the United States of America. तो आठ ऑब्जर्वर हैं बेटा, याद रखिएगा सार्क के। हाँ जी, नेक्स्ट। अब ये देखो हिस्ट्री का क्वेश्चन आ गया भाई साहब, आ जाओ इतिहास। और history is a mystery, most unpredictable. लेकिन इतिहास से फायदा यह है कि इतिहास में प्रीवियस ईयर करके जाओगे तो बहुत फायदे में रहोगे। Which of the following statement about the Ilbert Bill 1883 is are correct? भैया इल्बर्ट बिल आप जानते होंगे बड़ा कंट्रोवर्शियल है। इल्बर्ट बिल, अब देखो बेटा इल्बर्ट बिल के बारे में आपको मालूम है बहुत ही कंट्रोवर्शियल बिल रहा है ये। इल्बर्ट बिल को जो है 1883 में लॉर्ड रिपन ने पास किया था, याद रखिएगा। अब होता क्या था आपको मालूम है कि दो तरह के जज होते थे, एक ब्रिटिश जजेस होते थे और एक भारतीय जज होते थे। तो जो ब्रिटिश जज होते थे उनको यह अधिकार होता था कि वो जो हैं भारतीयों को भी सजा दे सकते हैं और यूरोपियन को भी सजा दे सकते हैं। लेकिन जो भारतीय जज होते थे वो सजा सिर्फ भारतीयों को दे सकते थे, यूरोपियन को नहीं दे सकते थे। लेकिन इल्बर्ट बिल के बाद भारतीय जजों को यह अधिकार हो गया था कि वो भारतीयों के साथ साथ यूरोपियन क्रिमिनल्स को भी सजा दे सकते हैं, याद रखिएगा। So it propose to grant limited criminal jurisdiction to the native officials, बिल्कुल सही है। तो बेटा क्रिमिनल जुरिस्डिक्शन नेटिव ऑफिसर्स को मिला था, बिल्कुल सही है। It propose to grant complete civil and criminal, नहीं है बेटा सिविल नहीं मिला था, सिर्फ क्रिमिनल मिला था, ये गलत है। The propose bill generated opposition from England's European subjects to India. In spite of opposition to the bill it was passed without any modifications, ये भी सही है बेटा, लेकिन इसमें अमेंडमेंट करना पड़ गया था बाद में और कहा था कि भारतीय जजों को हम नहीं देंगे अधिकार। So right answer will be one and three, याद रखिएगा। तो पहले पास तो हो गया था लेकिन बाद में इसमें बड़े सारे संशोधन किए गए, तो बड़ा कंट्रोवर्शियल बिल था, याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है, हाँ जी, राइट आंसर जो है सिविल केसेस में नहीं, सिर्फ क्रिमिनल केसेस में अधिकार मिला था, याद रखिएगा, ठीक है। तो right answer will be C, 1 and 3। देखो इकोनॉमिक्स से आया है क्वेश्चन, 5 ईयर प्लान्स आए हाय भाई, इकोनॉमिक्स में 5 ईयर प्लान तो बड़ा पसंद है लोगों को। Consider the following statement about the second 5 year plan. दूसरा पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना मतलब 1956 से 1961, अब समझो, ठीक है। It was drafted under the leadership of K N Roy. भैया आपको मालूम है कि पहला 5 ईयर प्लान हमारे देश में कहलाता है हैरोड डोमर मॉडल, और दूसरा 5 ईयर प्लान कहलाता है भारत के great statistician PC Mahalanobis plan. बिल्कुल सही है, तो पहला स्टेटमेंट तो 100% गलत, बिल्कुल गलत, 100% गलत। तो दूसरा प्लान जो था वो पीसी महालानोबिस प्लान था, the great statistician of India. मतलब पहला तो नहीं हो सकता, मतलब यहू गया और यहू गया। भैया देखो तुम्हारे सामने है, It proposed that industries like electricity, railway, steel, machineries and communication could be developed in public sector. देखो बेटा बिल्कुल सही बात है, दूसरा स्टेटमेंट गारंटी सही है क्योंकि दूसरा 5 ईयर प्लान जो था वो बेसिकली इंडस्ट्रीज पर आधारित था, मतलब दूसरा भी सही है। अब दूसरा भी सही है मतलब ये भी गया। द ग्रेट एलिमिनेशन मेथड, मैंने आपसे क्या कहा कि जहां पर 4 स्टेटमेंट होंगे वहां तो एलिमिनेशन हमेशा वर्क करेगा, तो जहां 4 स्टेटमेंट होंगे वहां तो गारंटी एलिमिनेशन काम करेगा ही करेगा, भले ही कहीं करे ना करे, याद रखेगा, ठीक है। हाँ जी, कंसीडर, महात्मा गांधी से क्वेश्चन है, consider the following statement about the different meaning of Swaraj as articulated by Mahatma Gandhi. आय हाय, Swaraj is an intimately linked with ahimsa, non-violence and satyagraha, adherence to truth. Swaraj has two senses, one political and one beyond the realms of politics. Swaraj is something that requires time and patience to acquire. With determination, Swaraj could be obtained easily and quickly. हाँ जी, जल्दी देखिएगा। 59, ठीक है, हाँ जी, आराम से देखो, गलती से, हाँ जी, ठीक है, तो जल्दी देखिएगा।
सॉरी मैंने गलत करा, सॉरी वन टू थ्री है बेटा, वन टू थ्री ही है। हाँ जी भाई आ, सचिन साहब, मैथ्स की क्लास दिन भर होती है, सुबह ग्यारह बजे होती है, रात नौ बजे होती है, और फोर हटाना है बेटा। Right answer will be one two and three, क्योंकि Swaraj could be obtained easily and quickly नहीं हो सकता। So right answer will be one two and three, याद रखिएगा। तो स्वराज को आप जल्दी में नहीं कर सकते, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी बेटा ये गलत है, one two and three, one two and three is correct, याद रखिएगा। Fourth one is wrong, yes बिल्कुल, वो आप जल्दी नहीं अटेंड कर सकते, सॉरी सॉरी वन टू थ्री, हाँ सॉरी। अब लास्ट क्वेश्चन है हिस्ट्री में महात्मा गांधी से, what was were the formative influences of philosophy of Mahatma Gandhi? Gandhi ji was influenced by the eighteen century Pranami sect that advocated the unity of faith. Gandhi ji was influenced by the theosophist. Gandhi ji was an admirer of the writing of the romantics like Wordsworth. बहुत आसान है भाई साहब, क्वेश्चन नंबर साठ को देख लीजिए भाई साहब, बच्चों वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर साठ, बहुत आसान है भाई, समझो यहां पर। हाँ जी लास्ट क्वेश्चन है, तो Gandhi ji was influenced by the Parnami sect. आपको मालूम है गांधी जी की जो मां थी जिनका नाम है पुतली बाई, तो गांधी जी की जो मां थी जिनका नाम था पुतली बाई, और वो आपको मालूम है परनामी सेक्ट को बिलोंग करती थी, जो कि भगवान श्री कृष्णा के उपदेशों को पालन करता है, बिल्कुल सही है। सो पहला स्टेटमेंट गारंटी सही है, सो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, मतलब ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। हाँ जी अब आगे बढ़ते हैं, Gandhi was influenced by the theosophist, बिल्कुल सही है बेटा, रिलीजियस रिफॉर्म्स में गांधी जी विश्वास रखते थे, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और Gandhi was admirer writing और रोमांटिक्स लाइक वर्ड्सवर्थ, बिल्कुल सही है, गांधी जी ने इसका जिक्र भी किया हुआ है। So one two and three, C is the right answer, याद रखिएगा। सो गांधी जी ने माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ में जिक्र भी किया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, सो राइट आंसर सी है, all the statement correct. Mahatma Gandhi mother Putli Bai belong to Parnami sect. Gandhi in his book My Experiment Truth mentions about the sect of Parnami sect deriving the best of both Quran and Gita. In search of one goal, God. Gandhi ji was essentially a political romantic in search of truth and love, which together comprise the essential article of his faith. His personality and thought betray the strain that is unmistakably romantic. It is a strain that makes him the kindred spirit of Rousseau and a host of romantics like Blake, Wordsworth, Shelley. Gandhi ji was a great admirer of writing of Tolstoy, Ruskin and Thoreau. याद रखिएगा, बिल्कुल सही है। सो ये हो गया भैया हमारा डन, आज का पोस्टमार्टम खत्म। तो हो गए साठ क्वेश्चन।
तो हो गए भाई 60 क्वेश्चन, आज के 30 क्वेश्चन हो गए डन। कितने मार्क्स आए आज भाई, कितने मार्क्स आज ला पाए ये बताओ। तो आज भाई हमारा एक और पोस्टमार्टम खत्म हुआ, कल हमारा पोस्टमार्टम शुरू होगा क्वेश्चन नंबर 61 से 90, परसों शुरू होगा 91 से 120। आप लोगों को अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा है सीरीज भाई बताइएगा, ठीक है ठीक है। अरज रस्तोगी ऐसा किसने कहा भाई साहब, ऐसे होते हैं कुछ लोग, बहुत सारे लोग जो है ना टीचर बाई चॉइस नहीं टीचर बाई चांस बन जाते हैं। तो पुतली बाई को गांधी जी की आ, बीवी बता दिया, बेटा गांधी जी की माँ का नाम था पुतली बाई, उनकी बीवी का नाम था कस्तूरबा, याद रखिएगा, ठीक है। तो आप लोग को कैसा लग रहा है सेशन, मतलब ये आप लोग को वाकई में मतलब फ्रूटफुल सेशन लग रहा है कि नहीं, मतलब आपको लग रहा है कि ऐसा आपके लिए यूजफुल है या नहीं है, अच्छा लगा या नहीं लगा सेशन? अच्छा लग रहा है तो बेटा लाइक और शेयर जरूर करा करिए, अपने दोस्तों के साथ बताया करिए, ठीक है। ओके, अच्छा लग रहा है, बहुत बढ़िया बेटा। लास्ट में 40 जब जब हमारे 120 क्वेश्चन हो जाएंगे ना, तब असली डेटा निकल के आएगा, तो हम समझ में आएगा कि एक्चुअली क्वेश्चंस में क्या क्या आया। तो पूरी रिपोर्ट जो है, ठीक है, तो पूरी रिपोर्ट पेश होगी बेटा आपकी फ्राइडे को दोपहर 12 बजे, ठीक है। अब ये प्रैक्टिस बैच कल से शुरू हो रहा है शाम को 6:30 बजे, अटेंड करना मत भूलिएगा। एम सीडीएस ओटीए, यहां पर क्या है बेटा कि मैं एक एक टॉपिक आपको पढ़ाऊंगा, याद रखिएगा टॉपिक वाइज, ठीक है। और मंथली करंट अफेयर्स आपको करनी है, याद रखिएगा सीडीएस ओटीए के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नवंबर से शुरू कर रहा हूं एक साल की। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, सो जुड़ जाइए ताकि आपको अपडेट्स, नोटिफिकेशन, रिपोर्ट्स सारी चीजें मिल सके, पीडीएफ वगैरह सब कुछ यहाँ पर, ठीक है। और ये हमारा बैच शुरू हो रहा है कल से, 90 डेज का मास्टर कोर्स, जिसमें जीएस में इंग्लिश अमित सिसोदिया सर और मैथ्स सुजीत सर पढ़ा रहे हैं। सब्सक्रिप्शन ले लो बेटा, एक महीने, तीन महीने, छह महीने, बारह महीने, चौबीस महीने। बेस्ट सब्सक्रिप्शन बारह और चौबीस महीने के हैं। तुम्हें लगता है तुम एक बार पेपर निकालोगे तीन महीने का ले लो, दो बार में निकालोगे छह महीने का ले लो, अगर लगता है कि रिवीजन करना है तो एक महीने का। मेरा कोड याद रखना Q A live, and congratulation you will get ten percent flat discount, ठीक है। हाँ जी, छोड़ दो बेटा अरज रस्तोगी, ठीक है, अरज रस्तोगी छोड़ दीजिए बेटा, कोई बात नहीं, लीव it. आप अपना दिमाग पढ़ाई पे लगाइए, ज्यादा फायदा रहेगा।
ठीक है भाई, सेशन अच्छा लगा। अभी हंड्रेड लाइक्स नहीं पहुंचे हम लोग, कोई बात नहीं, धीरे धीरे पहुंचा दीजिएगा। हंड्रेड लाइक्स अभी तक पहुंचे नहीं है, चलो भाई शाबाश, कोई बात नहीं, थैंक यू, अच्छा लग रहा है, थैंक यू थैंक यू बच्चा, ठीक है। आ, भाई सनवाल साहब, डेली करंट अफेयर्स मेरा हो रहा है रात में आठ बजे अनअकैडमी की स्पेशल क्लास पे, आप लोग आते ही नहीं है तो अनअकैडमी की स्पेशल क्लास में, ठीक है। हाँ ईशु चौधरी बेटा <coughs> डेली टेस्ट होगा, जी हाँ डेली टेस्ट होगा, याद रखिएगा। Thank you thank you Devansh Gupta, thank you thank you thank you बेटा। इस बार मतलब मतलब मैंने कसम खा ली है, मतलब इस बार मतलब दो सौ सिलेक्शन तो इस बार फिर कराने हैं। सीडीएस टू 2021 में 200 प्लस सिलेक्शन देने ही देने हैं, चाहे फिर कैसे भी देना पड़े, कुछ भी करना पड़े, दिन रात शाम सुबह शाम मैं हमेशा आपके साथ लगा रहूंगा, बस मुझे कराना है सिलेक्शन तुम्हारा। सनवाल साहब आइए, डेली करंट अफेयर्स में पढ़ा रहा हूं। सनवाल साहब आप वहीं पे आइए, कोई परेशानी नहीं, वहां पर पढ़ते हैं, एक ही चीज है, आपको मुझसे पढ़ने से मतलब है, वो भी फ्री है आपके लिए, ठीक है। थैंक यू बेटा, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you.